हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप शौचालय का लिस्ट कैसे देख सकते हैं। अगर आप घर में शौचालय बनाए हैं और आपने अप्लाई किया है शौचालय के लिए, तो आप अपना लिस्ट कैसे देखें, अपना नाम कैसे देखें लिस्ट में कि आपका नाम है या नहीं है, या फिर आपको रुपया मिला है या नहीं मिला है। तो चलिए आप अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन करें और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है S B M S B M type करके आपको सर्च करना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ से जो है डेस्कटॉप साइट कर लेंगे। तो मैंने डेस्कटॉप साइट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे जो है एस बी एम सबसे ऊपर में जो S B M Swachh Bharat mission Gramin, इस पर आपको क्लिक कर देना है सबसे ऊपर में। तो गाइज़ हमने जो क्लिक किया है सबसे ऊपर में, तो इस प्रकार का पेज खुल गया है। उसके बाद मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रिपोर्ट के नीचे A zero three Swachh Bharat mission target versus achievement on the basis of details internet. तो इस पर आपको क्लिक करना है ए जीरो थ्री पे। यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको जो है यहाँ पे अपना राज्य चुन ले। तो मैं बिहार राज्य से हूँ। उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट चुन ले, जिला, तो मैं अररिया से हूँ। और अपना आप ब्लॉक चुन ले, कौन सा ब्लॉक से है, तो मैं सिकटी से हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो है व्यू रिपोर्ट, इस पर क्लिक करना है व्यू रिपोर्ट पे। तो गाइज मेरे सामने इस प्रकार का ऑप्शन खुल गया है कि सिकटी ब्लॉक में कौन-कौन सा पंचायत पड़ता है, उस पंचायत का लिस्ट यहाँ पे आ चुका है। तो मेरा यहाँ पे जो है पाँचवा नंबर पे बोकंतरी है। बोकंतरी के आगे यहाँ पे आपको सीधे इधर आना है। यहाँ पे जो है one two three four five number पे बोकंतरी है। तो मैं यहाँ पे उन्नीस सौ छियालीस पे क्लिक करता हूँ। सबसे ज़्यादा जो है लिस्ट यहीं पे है, उन्नीस सौ छियालीस जो है लोगों का इस लिस्ट में नाम है। तो मेरे सामने जो है बोकंतरी का जो भी लोग शौचालय के लिए अप्लाई किए थे, तो उन लोग का रुपया आया है या नहीं आया है, तो आज हम उसी को दिखाने के लिए यहाँ पे इस लिस्ट को निकाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अफसाना खातून साकिर, ये बीपीएल है, इसका जो है अब तक शौचालय का रुपया नहीं आया है फर्स्ट नंबर पे। तो दूसरे में है बोकंतरी से है, इसका फैमिली आईडी ये हुआ, फैमिली आईडी। उसके बाद यहाँ है अकलेमा एमडी जुबेर, बीपीएल है ये भी, उसका इसका जो है रुपया आ चुका है। देखिए टोटल रुपया जो है बारह हज़ार मिल चुका है। अगर जिसका भी रुपया नहीं आया है इस लिस्ट में तो वो अपना फैमिली आईडी यहाँ से आप ले करके, फैमिली आईडी को आप ले करके कहीं आप लिख लेंगे। उसके बाद आप जो है ब्लॉक में जा कर के अपना फैमिली आईडी को देना है। उसके बाद वो जो है आपको वेरीफाई करेगा, उसके बाद जो है आपके अकाउंट पे रुपया आ जाएगा। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, फैमिली आईडी अपने पास रखें, आपको आपका रुपया आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।